तो दोस्तों, अपने राजस्थान में सरकारी आवासीय विद्यालय या फिर सरकारी छात्रावास या फिर गवर्नमेंट हॉस्टल में सेशन 2023-24 के लिए एडमिशन की प्रोसेस है वो शुरू हो चुकी है, यानी आवेदन फॉर्म भरने शुरू हो चुके हैं स्कूल लेवल के लिए भी और कॉलेज लेवल के लिए भी, और इसके साथ साथ anuprti Coaching योजना के लिए भी। अगर आपको भी इन हॉस्टल में बिल्कुल फ्री में एडमिशन लेना है और जानना है तो इस वीडियो के साथ वो आप बने रहे, क्योंकि इस वीडियो में इन हॉस्टल में कैसे एडमिशन होगा, इसकी क्या प्रोसेस रहेगी, क्या नियम रहेंगे, क्या रूल रहेंगे और आपको किन किन डॉक्यूमेंट की आवश्यकता पड़ेगी और किस प्रकार से आपको आवेदन करना है, ए से लेके जेड तक कंप्लीट जानकारी से आपको रूबरू करवाना हूं। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURU JI और आप देख रहे हैं Raj school help YouTube channel. तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि अपने राजस्थान में सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग के द्वारा हर साल जो सरकारी आवासीय विद्यालय हैं या सरकारी छात्रावास हैं या एडेड हॉस्टल है, उनमें एडमिशन की प्रोसेस है वो शुरू करता है। तो वो सेशन 2023-24 के लिए भी शुरू हो चुकी है। अब देखिए, इन हॉस्टल में प्रवेश लेने के लिए कुछ पात्रताएं रखी गई हैं, कुछ नियम रखे गए। उन नियमों के बारे में तो आगे मैं आपको जानकारी देने वाला हूं, लेकिन इससे पहले एक बेसिक जानकारी आपको बताता हूं, इनके बारे में क्राइटेरिया वो बताता हूं। देखिए दोस्तों, ये जो हॉस्टल में जो प्रवेश प्रक्रिया चलती है वो अलग अलग लेवल की चलती है। यहाँ पे एक तो स्कूल लेवल के लिए भी होती है, जो कक्षा छह से लेके कक्षा बारहवीं तक के बालक बालिकाओं के लिए होती है। इसके अलावा यहाँ पे कॉलेज लेवल के जो स्टूडेंट हैं उनके लिए भी होती है, और इसके साथ साथ जो anuprti Coaching योजना के लिए आवेदन किया है और जिनका नंबर आ गया है, यानी किसी प्रकार की कंपटीशन की जो तैयारी कर रहे हैं anuprti Coaching योजना के तहत, तो वो ऐसे जो स्टूडेंट है वो भी इन हॉस्टल में प्रवेश के लिए आवेदन है वो कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए, सबसे बड़ी बात तो ये है कि देखिए, इनमें केवल वही बच्चे हैं वो आवेदन कर सकते हैं स्कूल और कॉलेज लेवल के, जो किसी न किसी गवर्नमेंट स्कूल में है वो पढ़ाई कर रहे हैं। तो इस बात को आपको खास तौर पे वो ध्यान रखना है। चलिए अब मैं इनकी पात्रता और शर्तें मैं आपको बता देता हूं कि इसके लिए क्या-क्या शर्तें हैं विभाग के द्वारा रखी गई। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, सबसे पहली और बड़ी जो पात्रता रखी गई है कि जो कैंडिडेट है यानी जो स्टूडेंट है वो राजस्थान का मूल निवासी होना चाहिए। इसी के साथ साथ यहाँ पे अगर स्कूल लेवल की बात करें तो लास्ट क्लास में यहाँ पे 40% नंबर आना अनिवार्य है। इसके साथ साथ यहाँ सभी के लिए मैं बता रहा हूं, उनके पूरे परिवार की जो वार्षिक आय है वो अधिकतम 8 लाख होनी चाहिए, 8 लाख से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। तो ऐसे जो कैंडिडेट हैं, स्टूडेंट हैं, वो इन हॉस्टल में प्रवेश के लिए पात्र हैं। बस ये सामान्य सी इनकी पात्रता रखी गई है और कोई बड़ी इसकी पात्रता नहीं है। अब दोस्तों यहां पे मैं कहना चाहूंगा, देखिए जैसे ही मान लीजिए यहाँ पे गवर्नमेंट के पास आवेदन आते हैं तो यहाँ मेरिट सिस्टम है वो लागू किया जाता है।
अब जिन जिन क्षेत्रों में जिस प्रकार से हॉस्टल की व्यवस्था उनके द्वारा की जाती है या फिर अवेलेबल है, उनके हिसाब से है स्टूडेंट का यहाँ पे प्रवेश होता है। अब आपको यहाँ पे यह भी पता है कि हर साल है इन हॉस्टल में प्रवेश के लिए स्टूडेंट के द्वारा आवेदन किया जाता है। तो सबसे पहले इस सेशन के अंदर जो पुराने वाले जो स्टूडेंट हैं जो अपना आवेदन फॉर्म रिन्यू करेंगे उनको प्राथमिकता है वो दी जाएगी। इस बात को आपको खास तौर पर ध्यान रखना है। चलिए अब मैं डॉक्यूमेंट की बात करता हूं कि इसके लिए आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट की आवश्यकता पड़ने वाली है। तो दोस्तों यहां पे देखिए मूल रूप से और सबसे बड़ा जो डॉक्यूमेंट है वो है स्टूडेंट का जन आधार कार्ड और उसका आधार कार्ड। मुख्य रूप से अपने राजस्थान में जन आधार कार्ड चलता है, तो जन आधार कार्ड आपके पास होना जरूरी है। इसके साथ साथ यहां पे जो स्टूडेंट है उसका जाति प्रमाण पत्र, साथ साथ में मूल निवास प्रमाण पत्र और इसके साथ बैंक में है एक अकाउंट होना चाहिए। इसके साथ कोई भी बालक बालिका कोई डिसेबिलिटी ग्रुप से है तो वो प्रमाण पत्र होना चाहिए, कोई बीपीएल से है तो वो प्रमाण पत्र होना चाहिए। कहने का मतलब है जिस कैटेगरी का बालक है उसी कैटेगरी के अनुसार है यहाँ पे उसके पास डॉक्यूमेंट होना चाहिए। जैसे अनाथ बालक है तो अनाथ का सर्टिफिकेट उसके पास होना चाहिए, ठीक है। और इसके साथ साथ सभी स्टूडेंट के लिए आय प्रमाण पत्र होना भी यहाँ पे जरूरी है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे देखिए ये डॉक्यूमेंट की तो आपको यहाँ पे आवश्यकता पड़ने वाली है, लेकिन यहाँ पे इन डॉक्यूमेंट को लेके एक सबसे बड़ी खास बात यह है कि ये जो सभी जो डॉक्यूमेंट हैं आपके जन आधार कार्ड के साथ वो लिंक होने चाहिए। अगर जन आधार कार्ड के साथ आपका जाति प्रमाण पत्र, आपका मूल निवास प्रमाण पत्र, आपका बैंक अकाउंट नंबर है, अन्य जो बीपीएल कार्ड है या फिर अन्य जो अभी डॉक्यूमेंट है अगर लिंक नहीं होंगे तो इसके लिए आप आवेदन है वो नहीं कर पाओगे। इस बात को आपको खास तौर पे ध्यान रखना। अब दोस्तों यहां पे देखिए अगर अपन जाति प्रमाण पत्र और मूल निवास की बात करें तो देखिए यहाँ पे एससी और एसटी वर्ग के जो कैंडिडेट हैं उनका जो जाति प्रमाण पत्र होता है वो लाइफ टाइम के लिए होता है, मतलब आजीवन होता है, उसको रिन्यू कराने की आवश्यकता नहीं होती है। लेकिन यहाँ पे जो ओबीसी है, ईडब्ल्यूएस है या फिर जो जनरल कैटेगरी के जो स्टूडेंट होते हैं उनको अपना जाति प्रमाण पत्र वो हर साल वो रिन्यू करवाना पड़ता है। अब यहां पे देखिए जिन कैंडिडेट ने मान लीजिए पिछले एक साल के दौरान है अपना कोई भी जाति प्रमाण पत्र बनाया, चाहे वो किसी भी कैटेगरी का हो, तो उन्होंने अपने जन आधार कार्ड के साथ लिंक करते हुए बनाया। क्योंकि अपने राजस्थान में अब जब भी मान लीजिए कोई जाति प्रमाण पत्र है, मूल निवास प्रमाण पत्र ये बनता है तो अपने जन आधार कार्ड के साथ ही बनता है। तो देखिए उनका तो ये जो Cast Certificate है या अन्य जो डॉक्यूमेंट है वो ऑटोमेटिक उनके जन आधार कार्ड के साथ वो लिंक हो गए। लेकिन कुछ ऐसे भी स्टूडेंट हैं शायद जिन्होंने बनाया भी नहीं होगा या बहुत पहले बना लिया होगा, तो ऐसे में मैं आपको कहना चाहूंगा कि एक बार आप अपने जन आधार कार्ड में अपना मूल निवास है, अपना जाति प्रमाण पत्र है उसका स्टेटस आप चेक कर लीजिएगा। अगर यहाँ पे वो लिंक नहीं है तो भैया समय रहते हुए आप अपने इन डॉक्यूमेंट को है वो लिंक कर लीजिएगा। और लिंक करने का सीधा साधा तरीका मैं आपको बताता हूं। देखिए, अगर आपके पास पिछले एक साल के दौरान अगर अपना कास्ट सर्टिफिकेट बना हुआ है तो अपने SSO ID में जाके अपने जन आधार कार्ड के है उनको आपको अपडेट करना। कैसे अपडेट करना है इसके लिए हमारे दूसरे चैनल पे वीडियो है, उस वीडियो का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके देख लीजिएगा, आराम से अपने डॉक्यूमेंट अपडेट कर लीजिएगा। इसके अलावा यहां पे देखिए, जिन्होंने अभी तक यहाँ पे कोई भी अपना सर्टिफिकेट नहीं बनाया है, कास्ट हो या फिर अपना मूल निवास हो, तो वो जल्दी से है एक नया सर्टिफिकेट ई मित्र की मदद से वो बना लीजिएगा, ठीक है ना। और जल्दी से बना के है अपना वो अपडेट है ऑटोमेटिक है अपने जन आधार कार्ड के साथ हो जाएगा, क्योंकि आपको जन आधार कार्ड नंबर भी देने पड़ेंगे, तो फिर उनको अपने जन आधार कार्ड के साथ है ये जो सर्टिफिकेट है अपडेट करने की कोई आवश्यकता नहीं होगी। इसके साथ ही यहाँ पे देखिए आपका जो बैंक अकाउंट है वो भी आपको लिंक करना है। अगर अकाउंट नहीं खुलवाया स्टूडेंट ने तो जल्दी से है अकाउंट खुलवा लीजिएगा किसी भी बैंक में और अपने जन आधार कार्ड के साथ है उसे अपडेट करवा दीजिएगा। दोस्तों यहां पे कहना चाहूंगा, जब भी आप अपने जन आधार कार्ड को अपडेट कराओ तो एक साथ ही करवाओ, क्योंकि जन आधार अपडेट होने में कम से कम 14-15 दिन का समय लगता है। तो ऐसे में आपके सामने है किसी प्रकार की समस्या नहीं आए और बार बार आपको अपना जन आधार कार्ड वो अपडेट नहीं करवाना पड़े, तो ऐसी समस्या से आप बचे, केवल एक ही बार अपना जन आधार वो अपडेट करवा लीजिएगा। तो शायद आप समझ गए होंगे, काफी सारी बातें हैं इसको लेकर मैंने आपको बता दी। चलिए अब आवेदन प्रोसेस की बात करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, आवेदन केवल और केवल SSO ID के द्वारा ही किए जाएंगे, यानी ऑनलाइन है वो भरे जाएंगे। आप ई मित्र की मदद से भी भरवा सकते हैं और खुद आप अपने SSO ID के माध्यम से भी ऑनलाइन आवेदन फॉर्म है वो भर सकते हैं, क्योंकि ये फ्री सुविधा है। ई मित्र वालों के पास जाओगे तो कुछ पैसे लेंगे, खुद अपने मोबाइल से भरोगे तो यहाँ पे देखिए कुछ भी आपको नहीं लगने वाला है। जैसे ही आवेदन फॉर्म भरना शुरू हो जाएंगे तो हमारा जो दूसरा चैनल है ज्ञान कामना, उस पर आपको वीडियो मिल जाएगी, लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। अगर अपन आवेदन डेट की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे देखिए सेशन 2023-24 के लिए सभी के लिए बता रहा हूं, चाहे वो स्कूल लेवल हो, कॉलेज लेवल हो या फिर anuprti Coaching हो, तो 23 मई 2023 से आवेदन फॉर्म भरना शुरू हो जाएंगे और इसकी जो लास्ट डेट रहेगी वो 27 जुलाई 2023 तक है। यानी यहाँ पे आपके पास दो महीने का समय, इन दो महीनों के दौरान आप अपना ऑनलाइन आवेदन फॉर्म आराम से भर सकते हैं अगर जन आधार कार्ड में किसी प्रकार की कोई समस्या आ रही है तो इस बात को आपको खास तौर पे ध्यान रखना। अब दोस्तों जैसे मान लीजिए आपने ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भर दिया, तो ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरने के बाद देखिए विभाग के द्वारा मेरिट लिस्ट है वो निकाली जाती है। अब ये मेरिट लिस्ट है कौन कौन सी डेट को निकाली जाएगी वो मैं आपको बता देता हूं। मैंने यहाँ पे डेट है वो लिख रखी है। तो यहाँ पे देखिए जो फर्स्ट वरीयता सूची है, मेरिट लिस्ट है, उसकी जो डेट रहेगी 26 जून को। 26 जून को है पहली लिस्ट है वो निकाल दी जाएगी, जिसके अंदर यहाँ पे जो आवेदन फॉर्म रिन्यू किया है उनको प्राथमिकता है वो दी जाएगी। उसके बाद यदि सीट खाली रह जाती है तो फिर दूसरी जो मेरिट लिस्ट निकलेगी वो निकलेगी 10 जुलाई को, ठीक है।
इसके बाद तीसरी मेरिट लिस्ट निकलेगी, वो निकलेगी 28 जुलाई को। तो ये तीन डेट हैं, इनको आपको खास तौर पे वो ध्यान रखना है। चलिए अब दोस्तों यहां पे देखिए एक और खास बात आपको बताता हूं। जो स्टूडेंट स्कूल लेवल में पढ़ रहे हैं कक्षा छह से लेकर बारहवीं तक, तो वो अपने स्कूल का जो प्रिंसिपल है या फिर प्रधानाचार्य है उसका एक चरित्र प्रमाण पत्र वो भी आपको लेना पड़ेगा और आपको ऑनलाइन है वो अपलोड करना पड़ेगा। बस यही कुछ बेसिक सी जानकारी है। बस इसी तरह से है आपको इन हॉस्टल में एडमिशन के लिए प्रोसेस को शुरू करना। हालांकि फिलहाल देखिए आवेदन फॉर्म है वो शुरू नहीं हुए हैं, जैसे हो जाएंगे हमारे दूसरे चैनल पर आपको वीडियो वो मिल जाएगी, उस चैनल का लिंक आपको इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर इन हॉस्टल में एडमिशन को लेकर यदि आपके और भी कोई सवाल है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों को भी है वो शेयर कर देना। अगर इन एडमिशन को लेके आपको दिशा निर्देश पढ़ने हैं तो इसके लिए आप हमारी वेबसाइट पे विजिट कर सकते हो और हमारी वेबसाइट का नाम है W W W dot RAJ GURU JI dot com. Home page पर भी आपको लिंक मिल जाएगा, स्कॉलरशिप का मेनू है वहां पर भी ये हॉस्टल से संबंधित दिशा निर्देश है आपको मिल जाएंगे, डाउनलोड कर लीजिएगा और डिटेल से और ज्यादा जानकारी हो आराम से वो पढ़ लीजिएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।